हेलो स्टूडेंट्स, इसके पहले वाले सारे वीडियोस में हमने रूल्स कंप्लीट कर लिए हैं और अब बस हमें कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स और एक बार देखना है, फिर हम IUPAC कंप्लीट करके कॉमन नेमिंग पर आ जाएंगे। तो इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स में हम जो फर्स्ट कैटेगरी लेकर आ रहे हैं that is aromatic compounds. Aromatic अपने सिलेबस में एरोमेटिक का मतलब है बेंजीन रिंग या बेंजीन रिंग के जो डेरिवेटिव्स हैं हम उनका नाम देखने वाले हैं। अब देखो बेंजीन को लिखने के तरीके अलग अलग हैं। हो सकता है आपको अल्टरनेट डबल बॉन्ड लिखा हुआ दिखे, हो सकता है ये सर्कल बना हुआ दिखे due to resonance, electrons are equally distributed, resonance hybrid वगैरह वो पढ़ेंगे। हो सकता है सी सिक्स एच सिक्स दिखे या ग्रीक में ये फाई जैसा दिखे, इन सब का मतलब बेंजीन है। और IUPAC में जब इसका नाम लिखा गया तो हमने नाम क्या बोला, इसका नाम हम बोल रहे हैं बेंजीन। अब जरा एक बार रिकॉल करो, क्या ये IUPAC रूल्स के अकॉर्डिंग लिखा गया है? भाई IUPAC का रूल तो ये बोलता था कि यदि साइक्लिक कंपाउंड है तो साइक्लो यूज करो, तीन डबल बॉन्ड है तो साइक्लो हेक्सा ट्राइइन बोलना चाहिए था ना, लेकिन ऐसा कोई नाम मिला नहीं। क्यों? क्योंकि बेंजीन के डेरिवेटिव्स नंबर्स में बहुत ज़्यादा हैं तो उतना बड़ा नाम यूज़ करना कॉम्प्लिकेटेड था। तो उस टाइम पर जो कॉमन नेम चलता था वही एक्सेप्टेड बाय IUPAC। तो benzene is a common name but accepted by IUPAC। कहने का मतलब बेंजीन में हम जब भी IUPAC नेम लिखेंगे डायरेक्ट नाम क्या लिखा करेंगे हम, बेंजीन। तो ये पहले ही डिसाइड कर लें हम कि बेंजीन डेरिवेटिव में हम कभी भी वर्ड रूट, वर्ड रूट और प्राइमरी सफिक्स वाला कंपोनेंट नहीं बनाएंगे। वर्ड रूट और प्राइमरी सफिक्स वाले कंपोनेंट को मिलाकर डायरेक्ट हम क्या लिख देंगे, बेंजीन। तो फिर हम बनाएंगे क्या, हम प्रीफिक्स बनाएंगे, हम सेकेंडरी सफिक्स बनाएंगे। क्लियर है ये बात? तो ये बेंजीन हुआ। फिर यदि बेंजीन रिंग साइड चेन में यदि आता है तब साइड चेन में आएगा तो इसको लिखने के अलग अलग नाम हैं, लाइक इसको लिखा जाता है फिनाइल, और चूंकि इसको फिनाइल लिखा जाता है इसलिए शॉर्ट में इसको क्या लिखा जाता है, पीएच ग्रुप भी बोलते हैं। इसको लिखा जाता है प्रीफिक्स में क्या, एराइल, इसलिए शॉर्ट में इसको क्या लिखते हैं, ए आर। और सी सिक्स एच फाइव लिखा जा सकता है, ग्रीक में फाइव लिखते हैं, ये हम पहले ही बता चुके हैं। इन सब का मतलब एक ही है, ठीक। क्या लिखा हुआ है, बेंजीन रिंग लिखा हुआ है एज ए साइड चेन। फिर यदि हम बेंजीन रिंग से रिलेटेड IUPAC रूल्स की बात करें तो बहुत रेयर यूज मिलता है, लेकिन रूल इज रूल, एक बार तो सुनना पड़ेगा। IUPAC रूल ये बनाया गया कि यदि बेंजीन के बाहर चेन वाले पार्ट में यदि केवल एक कार्बन है तो benzene ring is considered as parent system. केवल एक कार्बन यदि बाहर तो बेंजीन रिंग को हमें पेरेंट सिस्टम मानना पड़ेगा। और यदि chain part contains more than one carbon atom then benzene ring is considered as side chain. कहने का मतलब जैसे फर्स्ट वाला एग्जांपल देखो, ये जो लिखा हुआ है बेंजीन के बाहर कितना कार्बन है, वन। इसका मतलब मुझे उस साइड चेन में क्या लिखना पड़ेगा, उस ग्रुप को लिखना पड़ेगा, और वो क्या है, मिथाइल।
और वर्ड रूट और प्राइमरी सफिक्स मिला के हम क्या लिखते हैं? बेंजीन। तो इस कंपाउंड का नाम क्या बनना चाहिए? Methyl benzene. लेकिन पूरे सिलेबस में ये नाम कभी भी यूज नहीं होता। क्यों? इसका जो कॉमन नेम है that is toluene और एक्सेप्टेड बाय IUPAC। तो हमें पूरे सिलेबस में इस कंपाउंड को क्या बोलना है? टॉलुइन ही बोलना पड़ेगा। क्लियर ये बात? जैसे नेक्स्ट वाला कंपाउंड देखें, अब देखना बेंजीन रिंग के बाहर कितना कार्बन है? More than one. Benzene को क्या लिखना चाहिए मुझे? साइड चेन। इसका मतलब इसका नाम बनाना चाहिए one phenyl, one phenyl ethane, ये नाम बनना चाहिए। लेकिन बेंजीन डेरिवेटिव में 99% केस में जो कॉमन नेम है वही यूज होते हुए मिलेंगे आपको, इसलिए इसका नाम क्या मिलेगा? Ethyl benzene. जैसे नेक्स्ट वाले कंपाउंड को देखो, इसका नाम तो क्या है? फिनॉल। अब जबकि फिनॉल्स तो एक कैटेगरी है in which OH is directly attached with the benzene ring, लेकिन कंपाउंड का नाम फिनॉल है, can not be explained by IUPAC rules, क्योंकि IUPAC रूल है ही नहीं है। और एग्जाम्पल्स में यदि बात करें तो हमने ये और एग्जाम्पल लिखे, जैसे इस वाले कंपाउंड का नाम क्या यूज होता है सिलेबस में? एनिलीन। इसका नाम लिखने को तो हम क्या लिख सकते हैं? मिथॉक्सी बेंजीन, लेकिन ये नाम कभी मिलेंगे नहीं, लिखे हुए मिल जाते हैं, बढ़िया बात, इसलिए तो हम पढ़ रहे हैं। Also named as what? Anisole, anisole. ठीक, यहां पर देखो this is ethoxy benzene, ethoxy benzene, और इसको क्या लिखा हुआ मिलेगा? ये लिखा मिलता है फेनिटॉल, ये फेनिटॉल लिखा हुआ मिलता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से IUPAC नेम लिखे जाते हैं और सारे के सारे नेम क्या हैं? सारे के सारे नेम देखो कॉमन नेम्स हैं, इसलिए हमें इसके बाद कॉमन नेम ही स्टार्ट करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये वाले नाम रूल्स के अकॉर्डिंग तो समझ में नहीं आते। जैसे मैं ये वाला नाम लिखूं, इस वाले कंपाउंड का ये जो ब्लू कलर से मैं लिखूंगा ना, ये कॉमन नेम्स हैं, ये अभी हम नहीं समझ पाएंगे। बेंजोइक एसिड, जैसे इसका नाम यदि मैं लिखूं तो this compound is benzaldehyde. अब ये IUPAC के रूल्स के अकॉर्डिंग है ही नहीं, तो हम इसको समझ नहीं सकते। तो हम वो समझते हैं जो हमने IUPAC में पढ़ा। हमने IUPAC में एक स्पेशल केस पढ़ा था कि when terminal functional group is directly attached with benzene ring then use special secondary suffix like carboxylic acid. तो यदि मुझे इसका वर्ड रूट और प्राइमरी सफिक्स बनाना है तो मैंने अभी अभी डिसाइड किया था कि वर्ड रूट और प्राइमरी सफिक्स मिला के मैं लिखूंगा बेंजीन, और सेकेंडरी सफिक्स में क्या लिखा जाएगा? कार्बोक्सिलिक एसिड लिखा जाएगा। और यहां पर यदि मैं लिखूंगा तो इसका नाम क्या आएगा? बेंजीन, और CHO को क्या बोलते थे? कार्बेल्डिहाइड, ऐसा लिखा जाएगा इसका नाम। अब डाउट यदि ये आया कि मान लो ऑब्जेक्टिव आया और ऑब्जेक्टिव में बेंजोइक एसिड वाला ऑप्शन भी है, बेंजीन कार्बोक्सिलिक एसिड वाला ऑप्शन भी है, तब हमेशा हमारा फर्स्ट चॉइस ये वाला रहेगा। कौन सा? Benzene carboxylic acid. ये भी करेक्ट है, लेकिन ये सेकंड चॉइस है। जब कंपैरिजन होगा तब तो हमें किसी एक को सेलेक्ट करना पड़ेगा ना। तो बेंजल्डिहाइड वाले केस में भी क्या है, फर्स्ट चॉइस ये वाला रहेगा और ये वाला रहेगा, करेक्ट है, लेकिन ये सेकंड चॉइस है। दोनों यदि एक साथ आ जाएंगे तो हमें हमेशा फर्स्ट चॉइस वाला आंसर टिक करके आना होता है।
जैसे ये वाला इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में आ भी चुका है। इसका नाम यदि मैं लिखूं तो कॉमन नेम है इसका बेंजोइल क्लोराइड। अब ये वाले नाम कैसे लिख रहे हैं, मैं पहले बोल चुका हूं, ये कॉमन नेम है, ये अभी नहीं समझ पाएंगे, ठीक है ना। हम जब रूल पढ़ लेंगे कॉमन नेम्स में तभी समझ में आ जाएगा। अभी तो आईयूपीएसी देखो, आईयूपीएसी में यदि इसका नाम लिखूंगा तो इसका नाम बनेगा बेंजीन, और सीओसीएल को क्या लिखते हैं, कार्बोनाइल क्लोराइड, ये वाला नाम आ जाएगा। और जब ये एग्जाम में आया तो करेक्ट आईयूपीएसी नेम पूछा था और ऑप्शन में दोनों थे और करेक्ट आंसर कौन सा टिक करना पड़ा, बेंजीन कार्बोनाइल क्लोराइड। क्यों? क्योंकि ये तो सेकंड चॉइस है ना, यदि फर्स्ट वाला नहीं रहेगा तब ये वाला टिक करेंगे हम। यहाँ पर यदि इसका नाम लिखेंगे तो ये वाला तो हम नहीं समझ पा रहे हैं, एल्काइल बेंजोएट, ये तो कॉमन नेम है, आर का मतलब है एल्काइल। इसका करेक्ट फर्स्ट चॉइस यदि हम लिखें तो इसका नाम बनेगा एल्काइल बेंजीन और ईस्टर को लिखते हैं कार्बोक्सिलेट। अब ये हो सकता है तुम्हें डाउट आ रहा हो कि ईस्टर का नाम कैसे लिखते हैं, हमने अभी तक नहीं पढ़ा। इंपॉर्टेंट कंपाउंड में थर्ड ये ईस्टर ही आएगा, तब क्लियर हो जाएगा ये फर्स्ट चॉइस और ये वाला हो जाएगा सेकंड चॉइस। और एग्जाम्पल में बात करें, इस वाले कंपाउंड का नाम कॉमन नेम है बेंजामाइड, इसका नाम क्या है, बेंजामाइड। इसका नाम भी लिख देता हूं बेंजोनाइट्राइल, क्योंकि ये तो कॉमन नेम में समझ आएंगे। अभी तो हम जो समझ रहे हैं वो आईयूपीएसी है, और आईयूपीएसी में इसका नाम लिखेंगे तो इसका नाम बनेगा बेंजीन। ये क्या लिखा मैंने, word root plus primary suffix. Secondary suffix में क्या लिखा जाता है, कार्बोक्सामाइड। <clears throat> क्या लिखा जाएगा, कार्बोक्सामाइड। और यदि यहां पर नाम लिखूंगा तो ये बनेगा बेंजीन कार्बोनाइट्राइल। सीएन को कार्बोनाइट्राइल लिखा जाता है ना, इसीलिए। और फर्स्ट सेकंड चॉइस पहले ही बात कर चुके हैं इतनी देर से, ये फर्स्ट चॉइस हो जाएगा और ये वाला सेकंड चॉइस हो जाएगा, ये वाला सेकंड चॉइस और ये वाला फर्स्ट चॉइस। देखो सेकंड चॉइस वाला मैं रॉन्ग नहीं बोल रहा हूं, मैं ये बोल रहा हूं कि कंपैरिजन में यदि दोनों ऑब्जेक्टिव में आ जाते हैं और यदि सिंगल करेक्ट है क्वेश्चन तो हमें कौन सा सेलेक्ट करना पड़ेगा, हमें फर्स्ट चॉइस ही सेलेक्ट करना है। क्लियर है? तो ये फर्स्ट इंपॉर्टेंट कंपाउंड था aromatic compound. Next aromatic compound पे चलते हैं और नेक्स्ट एरोमेटिक कंपाउंड हम लेके आ रहे हैं Ethers. Ethers में नेक्स्ट एरोमेटिक कंपाउंड ईथर है और ईथर में पहली इंपॉर्टेंट बात जो लिखी हुई है ध्यान से देखो, इसमें कोई भी फंक्शनल ग्रुप नहीं मानते। फंक्शनल ग्रुप क्यों नहीं मानते? तो ये आईयूपीएसी का जो लिस्ट गिवन है उसमें इंक्लूडेड नहीं था, इसलिए फंक्शनल ग्रुप नहीं है। इसका मतलब never considered as main functional group, इसको सेकेंडरी सफिक्स में कभी नहीं लिखते, तो हमेशा कहां लिखना पड़ेगा, प्रीफिक्स में। और प्रीफिक्स में क्या लिखा जाता है, एल्कॉक्सी। क्या लिखा जाएगा, एल्कॉक्सी प्रीफिक्स में लिखा जाता है। और ये हमने लिस्ट में भी इंक्लूड किया था, तो एक बार देखते हैं जरा। देखो देखो ये जो आर है ये कार्बन का ग्रुप है और इसमें मैं पेरेंट चेन सेलेक्ट करने के बाद नंबर ऑफ कार्बन काउंट करूंगा और उससे मुझे मिल जाएगा क्या, वर्ड रूट।
और फिर ये जो ऑक्सीजन है ना, इसके कारण मैं इसमें ऐड कर दूंगा क्या, ऑक्सी, और नाम क्या बन जाएगा, एल्कॉक्सी, ऐसा साउंड बनेगा एल्कॉक्सी का। जैसे लिस्ट में जो लिखे हुए हैं देखो जरा, यहाँ पर क्या है, एक कार्बन है तो यहाँ का वर्ड रूट क्या बना, मेथ, ऑक्सी लगाए तो methoxy, eth, ethoxy, prop, propoxy, but, butoxy, इस तरीके से नाम बन जाएंगे। और दी एब्रीविएशंस बताएं तो मिथॉक्सी को कैसा लिखा हुआ मिलेगा, मिथाइल को हम कैसे लिखते थे एम ई, इथाइल को हम कैसे लिखते थे ई टी, प्रोपाइल को हम कैसे लिखते थे पी आर, और ब्यूटाइल को हम कैसे लिखते थे बी यू, इसलिए ये कैसा लिखा हुआ मिलेगा, ऐसा लिखा हुआ मिलेगा। तो ये समझ में आना चाहिए। क्लियर ये बात? एग्जाम्पल्स में ट्राई कर लेते हैं। जैसे नंबर वन एग्जाम्पल देखो, we have to select parent chain first क्योंकि कंपाउंड है, पेरेंट चेन दो ही कार्बन का रहेगा। नंबरिंग करेंगे तो numbering always for lowest locant number of set. अब यहाँ पर ये जो साइड चेन है, ये वाला साइड चेन, इसका नाम अभी अभी हमने पढ़ा, क्या था इसका नाम, मिथॉक्सी। तो वन नंबर पे क्या लिखना पड़ेगा, मिथॉक्सी। वर्ड रूट क्या बनेगा, ईथ, और प्राइमरी सफिक्स क्या आएगा, ये नाम क्या बन जाएगा, वन मिथॉक्सी इथेन। और देखो मैं पहले से कई वीडियो में बोल चुका हूं कि ये नंबर अंडरस्टूड है, क्यों, इथॉक्सी दो कार्बन पे, मिथॉक्सी किस नंबर पे आएगा, नंबर वन पे ही तो आएगा। तो मैं चाहूं तो ये नाम ना लिखूं, नंबर ना लिखूं, तो मैं नाम क्या लिख दूंगा, डायरेक्ट मिथॉक्सी इथेन में लिख दूंगा ये नाम। नेक्स्ट एग्जाम्पल में यदि बात करें तो parent chain with maximum number of functional group वो है नहीं, मल्टीपल बॉन्ड वो है नहीं, तो कार्बन एटम ये हुआ करेक्ट पेरेंट चेन नंबरिंग किया तो वन टू थ्री ये नंबरिंग हो गया। अब यहाँ पर ये जो साइड चेन है ये दो कार्बन और ऑक्सीजन है, इसका मतलब इथॉक्सी हुआ, तो इसका नाम क्या बनेगा, नंबर टू पे क्या लिखना पड़ेगा मुझे, इथॉक्सी। वर्ड रूट क्या बनेगा, प्रॉप। प्राइमरी सफिक्स क्या आएगा, एन, नाम क्या बन जाएगा, टू इथॉक्सी प्रोपेन, ऐसा नाम बन जाएगा। नंबर थ्री ट्राई कर लेते हैं। Parent chain must contain maximum functional group वो है नहीं, तो मल्टीपल बॉन्ड। इस बार ध्यान से देखो, इस बार मैंने ये जो साइड चेन है ना, ये साइड चेन क्यों, क्योंकि इसमें मल्टीपल बॉन्ड का priority number of carbon atom से ज्यादा होता है ना। अब इसमें नंबरिंग करूंगा तो numbering for lowest locant number यहां से वन टू ऐसा आएगा। अब लेकिन यहां का जो साइड चेन है वो कॉम्प्लिकेटेड है, और कॉम्प्लिकेटेड साइड चेन को हम क्या करते थे, अलग से लिखकर नाम बना लेंगे। तो यदि मैं इस साइड चेन को अलग से लिखता हूं तो ये साइड चेन कैसा दिखेगा, देखो ऐसा ऐसा दिखेगा ये। अब मुझे क्या करना है, मुझे यहां से वर्ड रूट बनाना है, तो एक काम करता हूं, मैं एक पार्ट और डेवलप करता हूं इसका, मैं इसका एक और पार्ट बनाऊं तो मैंने लिखा ये, मैंने और इजी पार्ट में कर ली। अब जरा इसका नाम लिखूं तो क्या है, carbon with the free valency always numbered one.
Then we have to select parent chain starting from this carbon. तो यहाँ का पेरेंट चेन क्या हो जाएगा? पेरेंट चेन हो जाएगा ये। तो इसका जो नाम बनेगा वो नाम क्या बनेगा? One methyl, one methyl ethyl इसका नाम बनेगा, वन मिथाइल इथाइल। अब यहाँ पे कंपोनेंट समझो, ये तो है प्रीफिक्स, ये वर्ड रूट है और ये सफिक्स। अब जब मैं इसका नाम लिखूँगा ना तो जहाँ पे वाई एल आता है वहाँ पे मुझे ऑक्सी लिखना पड़ेगा, मतलब इसका नाम क्या बनेगा? वन मिथाइल इथाइल में से वन मिथाइल इथ लिखा, और जहाँ पे ऑक्सी वाई एल था वहीं पे हमने क्या लिख दिया? ऑक्सी लिख दिया। तब तो मिथाइल से मिथॉक्सी बनता है। कंपेयर करके देखो, मिथाइल और मिथॉक्सी को रिलेट करो भाई, वाई एल हटा के ऑक्सी लगाया तब तो मिथाइल से मिथॉक्सी बनाना, तो इसका नाम क्या बना? वन मिथाइल मिथॉक्सी इथॉक्सी। तो इसका नाम कहाँ पे, ये वाला नाम नंबर वन पे लिखना पड़ेगा। नंबर वन पे क्या है? वन मिथाइल इथॉक्सी, ये हो गया प्रीफिक्स। वर्ड रूट क्या बनेगा? ईथ। और पोजीशन नहीं लिख रहा हूं, अंडरस्टूड है, दो कार्बन में डबल बॉन्ड नंबर वन पे ही आएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल पे चलते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर फोर, पहले ही बात हो चुकी है, करेक्ट पेरेंट चेन ये रहेगा with maximum number of side chains. Numbering के सेंस से करेंगे, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में करना पड़ेगा। देखो नंबरिंग के रूल हम पढ़ चुके हैं इसलिए मैं डायरेक्ट यूज कर रहा हूं। फिर ये इथॉक्सी है, इस साइड मिथॉक्सी है, तो पहले क्या लिखा जाएगा? पहले अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखा जाएगा वन इथॉक्सी। फिर नंबर टू पे क्या है? नंबर टू पे लिखा जाएगा क्या? नंबर टू पे लिखा जाएगा मिथॉक्सी। ये हो गया प्रीफिक्स। वर्ड रूट बनेगा ई तो प्राइमरी सफिक्स बनेगा इन। इस तरीके से हम ईथर का नेमिंग भी कर सकते हैं, बिल्कुल आसान। बस ये याद रखना, ईथर में कोई फंक्शनल ग्रुप नहीं मानते हैं और हमेशा क्या प्रीफिक्स में लिखते हैं, क्या? एल्कॉक्सी। और अलग अलग कैटेगरी में बात करें तो ईथर में हम इस बार Cyclic Ethers लेके आते हैं। अब Cyclic Ethers की बात करें तो देखो है ईथर, लेकिन क्या रहेगा? साइक्लिक रहेगा। और ये भी ऑलवेज प्रीफिक्स लिखा जाएगा, एक नया साउंड आएगा। नया साउंड क्या रहा है? नया प्रीफिक्स क्या रहा है? इपॉक्सी लिखा जाएगा। बाकी के सारे रूल सेम, बस एक नया साइड चेन, नया डिजाइन दिखेगा। जैसे यहाँ पर देखो, यहाँ पर parent chain with maximum carbon ये हो गया। नंबर वन टू लिखूँगा तो मैंने नंबरिंग भी कर दिया। अभी अकेला ऐसा साइड चेन है जो एक से ज्यादा नंबर पे प्रेजेंट है, वन और टू के बीच में, तो मुझे क्या लिखना पड़ेगा? मुझे लिखना पड़ेगा वन टू और क्या लिखूं? इपॉक्सी। वन और टू के बीच में क्या इपॉक्सी। वर्ड रूट क्या बनेगा? ईथ, प्राइमरी सफिक्स बनेगा इन, ऐसे नेमिंग हो जाएगा, बिल्कुल आसान। नेक्स्ट में देखो with maximum carbon parent chain रहेगा तीन कार्बन का। Numbering for lowest locant set यहां से करना पड़ेगा वन टू थ्री। और जो साइड चेन है वो कहां पर है? वन और टू के बीच में है, तो वन टू और क्या लिखना पड़ेगा? एपॉक्सी है इसका प्रीफिक्स। वर्ड रूट क्या बनेगा? प्रॉप, प्राइमरी सफिक्स क्या आएगा इन, नेमिंग हो जाएगा वन टू इपॉक्सी प्रोपेन।
नेक्स्ट एग्जाम्पल में देखें, नेक्स्ट एग्जाम्पल में यदि मैं पेरेंट चेन सेलेक्ट करूंगा तो पेरेंट चेन तीन कार्बन का ऐसा, नंबरिंग करूंगा तो वन टू थ्री, और इससे ये क्लियर ऑब्जर्वेशन है कि ज़रूरी नहीं कि इपॉक्सी एडजेसेंट पोजीशन पर रहे। तो यहाँ पे वन और थ्री के बीच में तो मुझे लिखना पड़ेगा वन थ्री इपॉक्सी, और वर्ड रूट क्या बनेगा, प्रॉप, प्राइमरी सफिक्स क्या बनेगा, एन, और नाम क्या बन जाएगा, one three epoxy propane. Next example थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड एग्जाम्पल ले लेते हैं। कॉम्प्लिकेटेड एग्जाम्पल्स में यदि देखें तो इसमें हर टाइप का ऑब्जर्वेशन मिल जाएगा, मल्टीपल बॉन्ड इंक्लूड करते हुए with maximum number of carbon atom, और फंक्शनल ग्रुप को इंक्लूड करना पड़ेगा। तो जो पेरेंट चेन आया, पेरेंट चेन आया ये, नंबरिंग कर लूँ तो फंक्शनल ग्रुप को देखकर मुझे नंबरिंग करना पड़ेगा। तो नंबरिंग जो होगा वो इस तरीके से मैंने नंबरिंग भी कर दिया ये लो। अब मैं जब प्रीफिक्स लिखूंगा ना तो साइड चेन देखो Cl भी है और साइड चेन में कौन है, इपॉक्सी भी है। तो मुझे दो प्रीफिक्स लिखना है और a more than one prefix is always arranged in their alphabetical order. Epoxy और क्लोरो में से पहले कौन आएगा, क्लोरो पहले आएगा। तो नंबर टू पे मैं क्या लिखूं, मैं लिखूंगा क्लोरो पहले। फिर थ्री और फाइव पे क्या है, थ्री और फाइव पर है इपॉक्सी, तो मैंने अगला प्रीफिक्स ये लिख दिया ऐसा, प्रीफिक्स का काम हो गया। वर्ड रूट आएगा, वर्ड रूट सेवन कार्बन है तो हेप्ट लिखना पड़ेगा। प्राइमरी सफिक्स में ईन है तो नंबर सिक्स पर ईन लिखना पड़ेगा। ई एलिमिनेट कर रहा हूं क्योंकि नंबर वन पे जो लिख रहा हूं that is क्या, ओइक एसिड, ओ से स्टार्ट हो रहा है, और ए ई आई ओ यू और वाई इनसे स्टार्ट होगा, तो that E, the last E of primary suffix is eliminated. इस तरीके से हम Ethers का नेमिंग भी कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में जो इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स आएंगे वो ईस्टर और एनहाइड्राइड आएगा, ठीक है ना। Thank.